Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 8.1 से क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। Write the decimal number represented by the points A B C D on the given number line. ये जो नंबर लाइन आपको गिवन है, इसके ऊपर ए बी सी और डी, ये जो चार पॉइंट्स मार्क्ड है, इन पॉइंट्स का आपको डेसिमल नंबर लिखना है। चलिए नंबर लाइन को पहले ध्यान से देखिए। ये जीरो है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है और ऐसे ही थ्री है। ज़ीरो और वन के बीच में, यानी यहाँ पे जो नंबर लाइन है और ये जो होल नंबर्स लिखे हुए हैं, इनके बीच में इक्वल इक्वल ये टेन पार्ट्स में डिवाइड है। जैसे one two three four five six seven eight nine और ये टेन, तो टेन पार्ट्स में डिवाइड है। तो ये जो एक पार्ट है ना इतना, ये टेंथ है, यानी ये पॉइंट वन के बराबर है। अब इसी चीज को ध्यान में रख के हम ए बी सी डी की वैल्यू निकालेंगे। तो ए पे फोकस कीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है ये ए। अब इस ए की वैल्यू हमें देखनी है, तो हम जीरो से काउंट करेंगे। तो ये जीरो है, जीरो के बाद जो पहला ये पॉइंट है, ये वाला मार्क, ये होगा 0.1, फिर 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8। तो ये आठवें मार्क पे है, तो ये 0.8 हो गई है इसकी वैल्यू। तो इसका आंसर होगा 0.8। तो ये है वो डेसिमल नंबर जो ए को रिप्रेजेंट करता है। अब बी पे चलते हैं। ये जो बी है ये वन से आगे जा रहा है, हमें ये देखना है कि वन से ये कितने प्लेस आगे जा रहा है, डेसिमल प्लेसेस। तो ये वन हुआ, वन के बाद जो ये पहला पार्ट होगा, पहला मार्क, ये होगा 1.1, दूसरा 1.2, तीसरा 1.3। तो बी पे 1.3 आ रहा है, तो बी की वैल्यू होगी 1.3। अब सी को देखते हैं। ये रहा सी, सी टू के आगे है तो टू से ही गिनना शुरू करेंगे। ये टू हो गया और इसके बाद ये 2.1 हो गया और ये 2.2 हो गया। तो सी की वैल्यू आ रही है 2.2, तो सी की वैल्यू 2.2 हम लिख देंगे। अब डी को देखते हैं। ये डी है, ये सी, ये डी जो है ये 2 और 3 के बीच में आ रहा है, तो मैं 2 से गिनना शुरू करूंगा। तो 2 के बाद ये पहला मार्क 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, 2.8, 2.9, ये डी 2.9 के ऊपर है, तो डी की वैल्यू हो गई है 2.9। तो लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।